फ्रेंड, कैसे हो आप सब? स्वागत है आपका आपके YouTube channel exam job hub में। तो दोस्तों, आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं रिक्रूटमेंट रैली नोटिफिकेशन, यानी कि जो कि Agnipath scheme के तहत जो भर्ती अभी आने वाली है उसका जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी हो चुका है indian army की ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर कि क्या क्या इसमें एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया होने वाला है और क्या क्या इसमें रनिंग आपकी होने वाली है, हाइट, वेट, चेस्ट, जो सब कुछ आपको कितना टाइम मिलेगा रनिंग में, सब कुछ इस जो नोटिफिकेशन में बताया गया है। तो ये नोटिफिकेशन अभी अभी इन्होंने जारी किया है इनकी ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर। तो दोस्तों, अगर आप इस नोटिफिकेशन को डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप हमारी जो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में या फिर हमारे टेलीग्राम चैनल पे जाके इसको डाउनलोड कर सकते हैं और चेकआउट कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले देख सकते हैं ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन is mandatory, यानी कि जो ऑनलाइन फॉर्म निकलने वाले हैं। All candidate to log in to join Indian army, यानी कि indian army की जो ऑफिशियल वेबसाइट है उसके ऊपर आपको जाना होगा और जहाँ वहाँ पर आपको रजिस्ट्रेशन करके जो अपना फॉर्म फिलअप करना होगा। तो रजिस्ट्रेशन कब से शुरू होने वाले हैं, तो जहाँ से ध्यान से देखिए यहाँ पे, तो रजिस्ट्रेशन जो है आपके जुलाई मंथ में जहाँ पे शुरू हो जाएंगे, यानी कि ऑनलाइन जो आपके फॉर्म फिलअप होने वाले हैं वो जुलाई मंथ से शुरू होने वाले हैं। तो जहाँ पे रिस्पेक्टेड ए आर ओ, यानी कि जो आपकी भर्ती करवाते हैं ए आर ओ, उनके ऊपर आपकी जो ऑफिशियल साइट है जुलाई मंथ में आपके जो फॉर्म फिलअप होना शुरू हो जाएंगे। तो agniveer general duty, agniveer technical, agniveer technical aviation ammunition जो होता है, जो इनकी भर्ती होती है, agniveer क्लर्क की, स्टोर कीपर की, टेक्निकल की, तो agniveer ट्रेडमैन टेंथ पास, agniveer जो ट्रेडमैन एट्थ पास के लिए जहाँ पे भर्ती आने वाली है। तो सबसे पहले आप इस नोटिफिकेशन को ध्यान से देखिए। टर्म एंड कंडीशन का मैंने आपको पहले ही एक जो वीडियो बना के इस चैनल पे अपलोड कर दिया था। अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा था कि इसकी क्या टर्म एंड कंडीशन होने वाली है इस भर्ती की, तो आप इसको चेकआउट कर सकते हैं। बट आपने जो इनके टर्म एंड कंडीशन है वो इस नोटिफिकेशन में भी इन्होंने बता दिया है। तो सर्विस भी आपको पता है कि चार सालों की जहाँ पे आपकी सर्विस होने वाली है। लीव, यूनिफॉर्म, पे अलाउंस सब कुछ आपको जहाँ पे बताया गया है इस जो नोटिफिकेशन में भी। तो दोस्तों नीचे करते चलिए ये नोटिफिकेशन को, और जहाँ पे देख सकते हैं आप लीव के बारे में और आपकी जहाँ पे एनुअल सैलरी बनती है उसके बारे में जहाँ पे आपको बताया गया है। बेनिफिट के बारे में भी जहाँ पे बताया गया है। उसके बाद जहाँ पे जो नया नोटिफिकेशन जो आ रहा है वो इसको देखिए कि जो कंबाइन पहले वाला नोटिफिकेशन है और इस नोटिफिकेशन को जहाँ पे कंबाइन कर दिया गया है। All candidate to log in to join Indian army की जो ऑफिशियल साइट पे ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करना होगा आपको। उसके बाद आप जहाँ पे देख सकते हैं कि आपको ईमेल के द्वारा रजिस्ट्रेशन जो सब कुछ जहाँ पे आने वाला है। उसके बाद जहाँ पे agniveer जनरल ड्यूटी के लिए जहाँ पे क्या एजुकेशन क्वालिफिकेशन होने वाले है और एज लिमिट के बारे में जहाँ पे बताया गया है।
तो दोस्तों ये नया नोटिफिकेशन आया है, तो आप जहाँ पे देख सकते हैं कि टेंथ पास के लिए 45% मार्क्स आपके टेंथ में होने चाहिए और 33% आपके ईच सब्जेक्ट में होने चाहिए जो जनरल ड्यूटी के लिए। और इसके बाद agniveer टेक्निकल के लिए, agniveer टेक एंड एविएशन के लिए जहाँ पे देख सकते हैं सतारह से लेके साढ़े साढ़े सतारह से लेके तेईस साल तक जहाँ पे आपकी एज लिमिट होनी चाहिए। और जहाँ पे एजुकेशन क्वालिफिकेशन के बारे में भी जहाँ पे बताया गया है, इसको भी आप साथ साथ में चेकआउट करते रहिए। और agniveer क्लर्क के लिए भी जहाँ पे देखा है कि जो इन्होंने बातें हाईलाइट की है, English and math, account book keeping in plus two class में आपने जहाँ पे पढ़ा होना चाहिए। agniveer ट्रेडमैन के लिए भी जहाँ पे भर्ती आई है और अपर एज जहाँ पे आपको पता ही होगा कि इस साल के लिए सिर्फ दी गई है, बाकी नेक्स्ट ईयर से वो फिर से आपको जहाँ पे वही जो एज लिमिट होगी वही आने वाली है। उसके बाद हाइट एंड वेट के बारे में जहाँ पे अभी तक नहीं बताया गया। आपको मैं बताना चाहूँगा कि पहले जो भर्ती होती थी उसके हिसाब से ही जो आपकी हाइट एंड वेट चेस्ट होगा वो सभी उसी के हिसाब से होने वाला है। कैटेगरी जैसे कि एक्स सर्विसमैन कैंडिडेट हैं उनको जहाँ पे हाइट वेट चेस्ट में जहाँ पे छूट मिलने वाली है, ये सब जहाँ पे बताया गया है। उसके बाद जहाँ पे रनिंग की बात करें तो सबसे जो ज़रूरी मेन बात है कि इसमें कोई चेंज हुआ है, तो गाइज़ इसमें कोई चेंज नहीं हुआ, वो पहले वाला ही जहाँ पे सब कुछ सिस्टम होने वाला है। जस्ट सिर्फ आपकी जो भर्ती का जो किया गया है। उसके बाद जहाँ पे देख सकते हैं कि डेढ़ किलोमीटर की आपकी रनिंग होगी। आपको पता ही होगा कि ग्रुप वन के लिए साढ़े पाँच मिनट मिलते हैं और ग्रुप टू के लिए जो पाँच इकतीस से लेके पाँच पैंतालीस जो पैंतालीस तक आपको टाइम मिलेगा। आपको पता ही होगा कि कितने मार्क्स मिलेंगे, साठ मार्क्स मिलेंगे। अगर आप पहले जो ग्रुप में आएंगे एक्सीलेंट में, सेकंड में फोर्टी एट आपको जहाँ पे मार्क्स मिलेंगे। पुलअप होंगे आप आपके जहाँ पे मार्क्स होंगे, आपके जिगजैंग जहाँ पे नीड ऑफ क्वालिफाई यानी कि नो फिट डिच यानी कि आपको जहाँ सब कुछ इसके बारे में बताया गया है कि ये सिर्फ आपको यहाँ पे क्वालिफाई करना होगा। उसके बाद नीचे physical measurement at rally site, जो कि फिजिकल जो मेज़रमेंट होगा आपकी रैली में होगा। मेडिकल टेस्ट भी आपका वहाँ पे होने वाला है, आप इसको भी देख सकते हैं। Written test common entrance exam यानी सीई आपका जो रिटन एग्जामिनेशन है will be conduct medically fit, यानी कि जो मेडिकली फिट कैंडिडेट होंगे उसके बाद उनको एक डेट एंड टाइम दिया जाएगा रिटन टेस्ट के लिए, तभी आपका जहाँ पे रिटन एग्जामिनेशन होगा। उससे पहले आपके जहाँ पे एडमिट कार्ड इन्होंने जो जारी कर दिए जाएंगे। एडमिट कार्ड आपको जहाँ पे rally fit candidate will be issue rally site, आपको रैली से ही आपको एडमिट कार्ड जहाँ पे मिलने वाले हैं। उसके बाद एडमिट कार्ड जहाँ पे देख सकते हैं कि जो आपका रैली के लिए एडमिट कार्ड होगा printed on laser printed and good quality paper के ऊपर आपका जहाँ पे एडमिट कार्ड प्रिंट होना चाहिए। फोटोग्राफ भी देख सकते हैं कि आपके पास एटलीस्ट बीस फोटोग्राफ होनी चाहिए जब आप भर्ती देखने जाओगे। तो इसके लिए आप देख सकते हैं एजुकेशन जो सर्टिफिकेट है वो आपके सभी ओरिजिनल होने चाहिए। उसके साथ साथ जो भी आप ओरिजिनल डॉक्यूमेंट साथ में लेकर जा रहे हैं उन सभी के साथ साथ आपको जीरोक्स कॉपी भी साथ में लेकर जाना होगा। डोमिसाइल सर्टिफिकेट यानी कि आपका रेजिडेंस सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए। Caste certificate, religion certificate, Sikh, Hindu, Muslim जो होते हैं उनको जहाँ पे अपना जो रिलीजन सर्टिफिकेट लेकर जाना होगा। Schools character certificate, unmarried certificate, relationship जो सर्टिफिकेट रहता है, यानी कि जो जिनके भाई या फादर जो पहले ही फ़ौज में जो भर्ती हुई हैं वो अभी इनका जो रिलेशन एक सर्टिफिकेट होता है उनके लिए जहाँ पे उनको बताया गया है कि आपके पास ये सर्टिफिकेट होना चाहिए। एनसीसी सर्टिफिकेट भी आपके पास होना चाहिए। तो यानी कि आपका जो भी पहले भर्ती का सिस्टम था वही वो भर्ती का सिस्टम इस भर्ती में भी लागू हो रहा है। बट आप बट आपकी जो भर्ती है वो सिर्फ चार सालों के लिए जहाँ होने वाली है। इसके दे, बाद देख सकते हैं कि बोनस मार्क्स यानी आपको कितने बोनस मार्क्स मिलने वाले हैं जब आप रिटन एग्जामिनेशन में जो रिटन एग्जामिनेशन दोगे। तो जो सन ऑफ सर्विस मैन यानी कि एक्स सर्विस मैन जो कैंडिडेट हैं उनको बीस मार्क्स एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा मिलते हैं। विडो यानी कि किसी के जो person who have died in harness यानी कि आपके जो किसी युद्ध के दौरान किसी की जो मृत्यु हो जाती है उसके दौरान आपको जहाँ पे बीस मार्क्स जहाँ पे आपको मिलने वाले हैं। एनसीसी सर्टिफिकेट होता है उनके पास भी देख सकते हैं, ए के लिए पाँच मार्क्स एक्स्ट्रा मिलते हैं, बी के लिए दस और एनसीसी सी सर्टिफिकेट के लिए पंद्रह मार्क्स जहाँ पे आपको मिलने वाले हैं। तो इसको भी आप चेकआउट कर सकते हैं।
कि आप जहाँ पे देख सकते हैं जो टेक्निकल के होते हैं agniveer टेक्निकल, उनको जहाँ पे देख सकते हैं कि वन ईयर कोर्स यानी कि अगर आपने आईटीआई का वन ईयर कोर्स किया है आपको तीस मार्क्स मिलेंगे, टू ईयर के लिए चालीस, और अगर आप डिप्लोमा होल्डर है आपको पचास मार्क्स जहाँ पे बोनस के रूप में जहाँ पे मिलने वाले हैं। स्पोर्ट्समैन जो कैंडिडेट हैं उनके लिए भी जहाँ पे बहुत सारे बोनस मार्क्स जहाँ पे होने वाले हैं। तो दोस्तों जहाँ पे एडमिट कार्ड की बात करते हैं तो जब आपकी रैली होगी उसके पाँच दिन पहले आपका एडमिट कार्ड जारी कर दिया जाएगा। तो यानी कि आपका एडमिट कार्ड जो पाँच दिन पहले ही जहाँ पे जारी होगा। आपकी एज लिमिट है वो एक अक्टूबर 2022 से जहाँ पे मापी जाएगी कि आपकी एज लिमिट जो तेईस साल होनी चाहिए या फिर साढ़े सत्रह साल आपकी जहाँ पे होनी चाहिए एक अक्टूबर 2022 तक। उसके बाद आप जो भी जो आप डेटा देंगे, ईमेल देंगे, वो अपनी पर्सनल अपनी आईडी को देंगे, उसके ऊपर आपको आपके जो एडमिट कार्ड है वो आ सकते हैं, उसके ऊपर आपकी कोई इन्फॉर्मेशन आ सकती है। तो आप जब फॉर्म फिलअप कराएं तो आप सभी कुछ अपना जो पर्सनल आईडी या अपनी पर्सनल ईमेल को ही वहाँ पे अपलोड करें। उसके बाद आप इस नोटिफिकेशन को जहाँ पे भी देख सकते हैं कि पूरे उन्नीस पेजों का जहाँ पे जो ये नोटिफिकेशन इन्होंने अभी अभी जारी किया गया है। अगर आप जहाँ पे एक और मेन बात है कि जो पेपर।
जहाँ पे बताया गया है कि आपकी नेगेटिव मार्किंग भी होने वाली है। Negative marking will be applicable in CEE, यानी कि आपकी जो रिटन एग्जामिनेशन है उसमें भी आपका जहाँ पे जो
नेगेटिव मार्किंग होने वाली है। जो भी कैंडिडेट जहाँ पे भर्ती देखने जाए तो उनके लिए जो फुली वैक्सीनेटेड होना चाहिए कोविड नाइन्टीन का जो होता है, the certificate will be produced to authorised जो अपॉन आस्किंग, जान के आपके पास जो इसका सर्टिफिकेट होता है वो भी आपके पास होना चाहिए। तो दोस्तों उसके बाद आप नीचे भी स्क्रॉल कर सकेंगे जहाँ पे लिस्ट ऑफ स्कूल की जहाँ पे बताई गई है कि कौन कौन सी स्कूल की लिस्ट है। इसके ऊपर भी आप देख सकते हैं फॉर्मेट फॉर एफिडेविट, आपके पास जो एफिडेविट होता है उसका जो फॉर्मेट है होता है ये होने वाला है। तो ये एफिडेविट आपको कब लाना होगा, जब आप रैली देखने जाओगे, जब आपका फिजिकल होगा तब आप इसको अपने एडमिट कार्ड के साथ जहाँ पे लेके जाओगे। List of game and sports for enrolment, आपने कौन सी गेम को जहाँ पे चूज़ किया है उसके बारे में जहाँ पे बताया गया है। बॉडी टैटू सर्टिफिकेट यानी कि आपके पास बॉडी टैटू सर्टिफिकेशन भी आपके पास होना चाहिए कि आपके जो बॉडी पे कोई जहाँ पे टैटू नहीं बना हुआ है, ये भी आप देख सकते हैं, इसको भी आपने साथ लेकर जाना होगा। सर्टिफिकेट ये देख सकते हैं, permanent body tattoo respect candidate for tribal community. तो दोस्तों यही था आज की इस वीडियो में, ये 19 पेजों का जहाँ पे इन्होंने अभी थोड़ी देर पहले ही इस नोटिफिकेशन को अपलोड किया है अपनी जो ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, समझ आई होगी। प्लीज़ इस वीडियो को शेयर करिए और बाकी कैंडिडेट्स के तक भी ये वीडियो पहुंचा दीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।